संसर टीवी की टीम सांसात महोदें के साथ मोहनपुरा डैन प्रजेक्ट के पंपिंग स्टेशन भी पहुंची इस सिजाई परियोजना की कारे प्रणाली को समझा मोहनपुरा देश की पहली परियोजना है जिसमें एक इंज भी ओपन कनाल नहीं है यह देश की एकलोती प्रिशर पंप परियोजना है जिसमें 6,000 किलोमेटर से ज्यादा लंबाई के इंटर कनाल पाइप सिस्टम के द्वारा हर खेत तक पानी पहुंचाया गया है देखिए यह जो जहां हम खड़े हैं यह मोहनपुरा डेम का पंप हाउस है और यह पंप हाउस यह देम यहां का पानी है यह इस देश की पहली ओजना है यहां से पूरा का पूरा पानी पाइप लाइन किसे जा रहा है ओपन केनाल एक इंची भी नहीं है और यहां से 70 किलोमेटर दूर पानी जा रहा है 70 किलोमेटर दूर प्रेसर पाइप से क्योल इसी डेम से डेड़ लाख हेक्टेर के लगभग नई जमीन सिंचीत होगी पूरा पानी प्रेसर पाइप से जाएगा और किसान को रात को खेत में जाने की ज़रुत नहीं है वो कोड नंबर उसके डिबबे पर डले हुए है वहां से मोबाइल का बटन दबाएगा यहां से बेठा बेठा मोबाइल का बटन दबाएगा खेत में सिचय प्रारम हो जाएगी और ये उसको समझ में आ जाएगा कि भई पानी अपना सिचय हो चुकी है संके तक उसमें लगे हैं बंद कर देगा कहीं जाने की जुरुत नहीं है राजगर जिले में 2018-19 तक जो MSP पर खरीदी होती थी या 19-20 तक वो करीब करीब आपकी 300 से 300 करोड की होती थी लास्टर की जो खरीदी थी वो बढ़के करीब करीब 800 करोड की हो गई है मतलब डवल से जादा का इंक्रीज हुआ है और यह जो सिचाई का रगवा बढ़ा है काफी हद तक इसका योगदान उसमें रहा है